आप में से बहुत सारे लोगों ने एक PHP का dynamic प्रोजेक्ट बनाया होगा, लेकिन जब आप उसे Online server के ऊपर माइग्रेट करते हो तो आपको बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करने को मिलते हैं। लॉगिन काम नहीं करता, आपका एरर आ रहा होता है MySQL का, यहाँ पे ऊपर पासवर्ड यूज़ कर रहा है बंदा, नहीं यूज़ कर रहा है, येस नो एसेस डिनाइड, ऐसे बहुत प्रॉब्लम्स आते हैं। तो मैं आपको आज बहुत ही सिंपल तरीके से ये बता दूंगा कैसे आप प्रॉपर तरीके से एक dynamic website को उसके Database के साथ, एडमिन पैनल के साथ, एक कंप्लीट जिस तरीके से वो आपके कंप्यूटर में चल रहा है, प्रॉपर एक बैकअप मेंटेन करके उसे ऑनलाइन पुट करना है। स्टैटिक वेबसाइट को ऑनलाइन लाना बहुत ही आसान काम है, सब लोग बहुत इजीली कर सकते हैं, बस फाइलों को वहाँ ड्रॉप करना होता है, हो गया काम खत्म। dynamic में थोड़े से ट्रिक्स होते हैं और थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग लगती है, है ये काम भी बहुत ज़्यादा आसान। आज के वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूँ। अगर आपने मेरे चैनल के PHP सीरीज़ को फॉलो अप नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा मैं। बहुत सारे वीडियोस मैंने कराए थे, ऑलमोस्ट 74 वीडियोस मैंने कराए थे और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा है आप लोगों का। इवन इसके अंदर मैंने properly projects and admin panel वगैरह भी बनाना सिखाया है, आप सीख सकते हो। और मुझे बहुत ही खुशी हो रही है बताते हुए कि आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर एक बार अगेन मैं PHP स्टार्ट कर रहा हूँ फुल डिटेल्ड में। अगर आपको जल्दी में PHP सीखना है तो इसको फॉलो करना, डिटेल्ड वाले के लिए चैनल के प्लेलिस्ट को जा करके आप देखें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेक श्योर अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो एक बार ज़रूर प्लेलिस्ट सेक्शन को देखें, आपको बहुत सारे प्रोजेक्ट्स यहाँ पे मिलेंगे। तो ये मेरा वेबसाइट है, अब मैं इसके डेमो के ऊपर नहीं जा रहा बिल्कुल भी, वो हमारा मोटिव नहीं है। हाँ, इतना कह सकता हूँ ये कंप्लीट dynamic है, इसके ऊपर लॉगिन पेज है, वो काम भी करता है। मैं आपको करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे इस पर क्लिक किया, अपना ईमेल प्रोवाइड करता हूँ test at the rate Gmail dot com और एक पासवर्ड मैंने इसको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया। लॉगिन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो आप देखोगे वेलकम आ गया एक सामने। बेसिकली मैं लॉगिन हो चुका हूँ, तो ये मुझे वो चीज़ बता रहा है। अब प्रोफाइल है, ये है, वो है, दुनिया भर के ऑप्शंस हैं मेरे पास, माई बुकिंग्स है, मैं इसको चेक कर सकता हूँ। मैंने इसको लॉग आउट कर दिया। इवन एडमिन का भी खुद का एक पैनल है और सारी चीज़ें जिस तरीके से आपका एक dynamic website होता है ना, ऐसे ही मैंने एक बना रखा है। तो अब मैं ये अज्यूम करता हूँ कि आपके पास एक प्रोजेक्ट है जो कि dynamic है, हमें इसको माइग्रेट करना है। मैं एक काम कर रहा हूँ यहाँ पे, मैंने यहाँ पे अपना P H P my admin भी ओपन कर लिया और यहीं पे मैंने उसका एक Database क्रिएट किया था। मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ, आई थिंक कार वन कुछ ऐसा नाम दिया था मैंने उसको। ऑल राइट, सो ये मेरा Database है, इसके ऊपर मैंने क्लिक किया, ये मेरे सारे के सारे टेबल्स यहाँ पे आ चुके हैं। ये मेरा डैशबोर्ड है। सबसे पहला काम जो हमें करना है वो ये है कि अपने प्रोजेक्ट का एक बैकअप क्रिएट करना है। आप आ जाओगे अपने प्रोजेक्ट के फोल्डर में, सारी फाइलों को सेलेक्ट करोगे, राइट क्लिक करोगे और ऐड टू आर्काइव आपको करना है, ठीक है। ये ऑप्शन डायरेक्ट नहीं मिलता है ऐड टू आर्काइव, इसके लिए आपके कंप्यूटर में WinRAR, W I N R A R software होना चाहिए, फ्री है, इसको डाउनलोड करके रख सकते हो।
जब आप ऐड टू आर्काइव करोगे ना इसके ऊपर तो हमें रार फाइल क्रिएट नहीं करनी, ये server के ऊपर एक्सट्रैक्ट नहीं हो पाता, हमें जिप फाइल करनी है। ध्यान दे, मैं सेवन जिप को यूज़ नहीं कर रहा, मैं विन रार को यूज़ कर रहा हूँ। और इसके बाद ओके के ऊपर हमें टिक लगा देना है। अब आपके पास एक कंप्रेस्ड फाइल होगी, ये आप देख सकते हो, बुक का एक आइकन आएगा, ये आपका पूरे वेबसाइट का बैकअप यहाँ पे बन करके तैयार है। अब हमें क्या करना है, किसी भी वेबसाइट को ऑनलाइन लाने के लिए हमें कम से कम दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। एक होता है डोमेन नेम और दूसरा होता है हमारा होस्टिंग। डोमेन रेसर डॉट कॉम पे आकर के आप ये दोनों ही सर्विसेज को ऑप्ट कर सकते हो। हम यहाँ पे जाएंगे वेब होस्टिंग वाले पेज पे और आप रीड आउट कर सकते हो। डोमेन रेसर आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी और प्योर एसएसडी का डिस्क स्पेस प्रोवाइड करते हैं और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपकी वेबसाइट 20 टाइम्स फास्टर बन जाती है और एसएसएल सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे फ्री मिल जाता है। नीचे स्क्रॉल करते हैं, प्राइसिंग प्लान की हम बात करते हैं तो देखो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से, जो कि एडवांस तक जाता है two forty nine rupees per month तक। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलेगा। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाएगा, अनलिमिटेड वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें भी यहाँ पे अनलिमिटेड है। Advance plan IT industry persons के लिए, वेब डिज़ाइनर डेवलपर्स के लिए, फ्रीलांसर्स के लिए बहुत ही बढ़िया एक प्लान है, क्योंकि इसमें अनलिमिटेड वेबसाइट्स आप बना सकते हो और अपने बिजनेस से काफ़ी पैसे कमा सकते हो। इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। ये एक एआई बेस्ड टूल है जो आपको हेल्प करेगा अपने वेबसाइट को गूगल के टॉप पे रैंक कराने में। अगर आप अलग से इसको खरीदने जाओगे तो forty nine dollar per month, thirty six thirty seven hundred rupees का खर्चा आ जाएगा पर मंथ का। डोमेन रेसर आपको अपने प्लान के साथ ये फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं। बेसिक प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक जीबी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जीबी की बैंडविड्थ है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। रिसोर्सेज की लिमिटेशंस हैं यहाँ पे, बट स्कूल कॉलेज के प्रोजेक्ट्स के लिए और लो लेवल के छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स के लिए बहुत बढ़िया है। यहाँ पे आपको एसईओ टूल नहीं मिलेगा, आप अलग से चाहो तो खरीद सकते हो, लेकिन फिर वो काफ़ी महंगा पड़ जाएगा, उससे अच्छा तो आप पर्सनल खरीद लो। ये आपका आठ नौ सौ रुपये में टोटल काम बन जाएगा पूरे साल के लिए। अपने बजट और रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे एक प्लान सेलेक्ट करें। मैं रिकमेंड करूँगा अपनी तरफ से कम से कम पर्सनल की तरफ जाए, इसमें अच्छे अच्छे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। जितने भी ड्यूरेशन के लिए आपको ऑप्ट करना है वो टिक लगाएं और व्यू मोर पे क्लिक करें। यहाँ से आपको एक डोमेन नेम सेलेक्ट करना है और यहाँ से आपको डॉट इन डॉट कॉम जो भी चाहिए है उसको चेक करें। एक बार ये आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाए ना तो नीचे स्क्रॉल करके सिंपली आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है। डिटेल्स को रीड आउट करके अगेन कंटिन्यू करें, कंटिन्यू करें। यहाँ से अपने होस्टिंग को, डोमेन नेम वगैरह को चेक करें। कुछ गलत दिखता है तो एडिट करें, कुछ एक्स्ट्रा दिखता है तो यहाँ पे टिक लगा के डिलीट करें। एक बार आप इसको वेरीफाई कर लेते हो, सिंपली आपको यहाँ पे चेकआउट के ऊपर क्लिक कर देना है।
चेकआउट पे क्लिक करने के बाद जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, साइन अप करते हो, उसी तरीके से यहाँ भी आपको साइन अप करना है, अपने डिटेल्स प्रोवाइड करने हैं, एक ईमेल एंड पासवर्ड प्रोवाइड करना है और अपने ऑर्डर को यहाँ से कंप्लीट कर लेना है। एक बार आप इस प्रोसेस को पूरा कर लेते हो तो आप आ जाओगे मेन पेज पे और यहाँ से आपको जाना है लॉगिन पे। ऑर्डर कंप्लीशन के टाइम पे जो ईमेल एंड पासवर्ड आपने दिया था वो यहाँ पे प्रोवाइड करें और सिंपली आपको यहाँ पे लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद ये आपका एक डैशबोर्ड खुल जाएगा। जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए होंगे आपको दिखाई देंगे। सिंपली आपको सर्विसेज के ऊपर क्लिक करना है। जिस भी डोमेन के ऊपर आपको काम करना हो और आपकी वेबसाइट को ऑनलाइन लाना हो, उसके एक्टिव बटन के ऊपर क्लिक करें। एक्टिव बटन पर क्लिक करने के बाद राइट हैंड साइड पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा आपको log in to C panel. Simply आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अच्छा, मैं अपने इस प्रोजेक्ट के एडमिन डैशबोर्ड को कट कर रहा हूँ और इसके डेमो को भी मैं यहाँ से कट कर देता हूँ और आप चाहें तो इस वाले पेज को भी यहाँ से कट कर सकते हो। तो ये आपका डोमेन रेसर का डैशबोर्ड है। यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि आपको 100 प्लस ऑप्शन मिलते हैं अलग-अलग चीज़ों को हैंडल करने के लिए, तो आप काफ़ी कुछ सीख सकते हो वेब डिज़ाइनिंग डेवलपमेंट का यहाँ पे और वेब होस्टिंग सर्वर्स के बारे में। हम क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे, एक सेक्शन मिलता है हमें फाइल्स का। फाइल के अंदर एक ऑप्शन मिलता है अपने को फाइल मैनेजर। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। लेफ्ट हैंड साइड पे अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो एक फोल्डर मिलेगा आपको public underscore H T M L. इसके नाम के ऊपर आपको क्लिक करना है। ये हो सकता है यहाँ पे आपको खाली दिखे, इन फाइल्स को इग्नोर करें, मेरे पिछले कुछ प्रोजेक्ट्स हैं। अब आप क्या करोगे, अपने फोल्डर में आओगे, ये जो एक बैकअप फाइल जनरेट किया हुआ है ना, हमें इसको अपलोड करना है। तो आप क्या करोगे, यहाँ अपलोड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और अपने जनरेट किए हुए फाइल को, जो आपका कंप्रेस्ड फाइल है, उसको यहाँ से ड्रैग करें और अपने टैब के ऊपर इस जगह पे ला करके इसको ड्रॉप करें। ये फाइल्स अपलोड होने के बाद आप चाहो तो इसको कट कर सकते हो और यहाँ आकर के आपको इसको रीलोड करना है। ये आप देखोगे जिप फाइल आपको देखने को मिलेगी। अगर किसी रीज़न से ये आपको देखने को ना मिले तो वन लेवल अप कर लेना या फिर public underscore H T M L पे दोबारा क्लिक करें, ये आपका रीलोड हो जाएगा। आपको अपने जिप फाइल पर राइट क्लिक करना है और एक्सट्रैक्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ भी मिल जाएगा। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद एक्सट्रैक्ट फाइल पे क्लिक करें तो आप देख सकते हो ये फाइल्स हमारी एक्सट्रैक्ट हो गई और पीछे ये आपको देखने को मिलेगा। नहीं आता है तो अगेन रीलोड कर लेना या फिर public underscore H T M L पे दोबारा क्लिक कर लेना। ये फाइल्स आपको यहाँ देखने को मिलेगा। अब आप क्या करोगे, अपने डोमेन नेम को यहाँ पे ओपन करोगे। मैंने यहाँ पे डोमेन नेम टाइप किया तो ये मुझे क्या कहता, S S denied, root user है, पासवर्ड यूज़ नहीं कर रहा, ये वो बेसिकली ये Database एस्टैब्लिशमेंट के आपके एरर्स हैं और ये आएगा ही आएगा क्योंकि ये स्टैटिक पार्ट हुआ है, ये तो आपने पहले से भी देखा होगा और आपको इतना आता होगा। तो एक काम मेरा पूरा हो गया। चलिए मैं इसको ओपन रखता हूँ, मुझे आगे जा कर के मुझे इसका काम है। अब आएंगे अपने सी पैनल के अंदर वापस और आप देखोगे तो यहीं कहीं पे आपको एक ऑप्शन मिलता है my S Q L databases. Simply आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कहता है क्रिएट न्यू Database, ठीक है।
तो ये आप देख लेना, एक पहले से कुछ नाम लेकर के ये आ रहा है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे एक नोटपैड ओपन कर लेता हूँ। हमें कुछ डिटेल्स को नोट डाउन करके रखना है जो हमें आगे काम आएगा। तो ये मैंने यहाँ से कॉपी किया, पहले मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ आकर के मैंने इसको पेस्ट कर दिया। मैंने कहा इसको ये रहेगा मेरा डीबी नेम, मैंने इसको यहाँ पेस्ट किया, ठीक है। अब कार का प्रोजेक्ट है तो मैं यहाँ पे कार दे रहा हूँ और क्रिएट Database के ऊपर मैंने सिंपली यहाँ पे क्लिक कर दिया। Database हो गया क्रिएट। एक नाम से एक ही बना सकते हो, तो ध्यान देना स्पेलिंग्स को। बैक आओगे तो ये Database आपका यहाँ टिक लग जाएगा, आपका यहाँ पे कार नाम से आ जाएगा, आप उसको देख सकते हो। नीचे स्क्रॉल करोगे तो कहता add user, my S Q L users, देख पा रहे हो यूज़र नेम। तो मैं यूज़र नेम को कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ आकर के पहले तो मैं कार लिख देता हूँ क्योंकि ये आपका फिक्स था, उसके बाद हमने कार नाम से बनाया, ये आप यहाँ देख सकते हो। ये वाली चीज़ आपको एज इट इज़ यहाँ लिख करके रख लेना है, ठीक है। अब आते हैं यूज़र नेम की, यूज़र नेम क्या बनने वाला है मेरा। तो मैं नीचे आ गया, उसमें भी एक चीज़ फिक्स है, तो मैंने कहा चलो यूज़र नेम थोड़ा अलग रख लेते हैं, दोनों सेम मत करना, प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, अलग अलग रख लो। Let's go with hello car, ठीक है। अब एक पासवर्ड देना है, तो मैं पासवर्ड जनरेटर का यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे और इसको मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया। जब आप इस वीडियो को देखोगे तब तक मैं पासवर्ड को चेंज कर दूंगा और प्रोजेक्ट को भी डिलीट कर दूंगा। सो, मैंने पासवर्ड यहाँ पेस्ट कर दिया। अब हेलो कार मैंने दिया है, तो मैं यहाँ से हेलो कार को कॉपी कर रहा हूँ। तो ये मेरा ओवरऑल क्या बनेगा, यहाँ हेलो कार और उससे पहले क्या है, ये वाली चीज़ मेरी कॉमन है, आप देख पा रहे हो यहाँ पे। तो आप हेलो कार से पहले उसको पेस्ट कर दोगे, एग्जैक्ट यही चीज़ बन रहा है आपका इस जगह पे। ये चीज़ आपको ध्यान देना है, पासवर्ड मैच कर रहा है, डोंट वरी। क्रिएट यूज़र के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये भी आपका बन करके रेडी है। गो बैक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आते हैं हम फिर से एक बार नीचे। जब आप नीचे आओगे ना तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेंगी। एक तो यही हो गया आपका, कहता add user to database, user name क्या है, हेलो कार, उसके अंदर Database कौन सा है, साइबर कार, जो भी लिखा हुआ है। देखो Database यही है मेरा, वो मेरा यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। यूज़र क्या है मेरा, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। जब आपका ये यहाँ पे दिखे ना आपको, तो आपको सिंपली ऐड के ऊपर क्लिक करना है। जब आप ऐड के ऊपर क्लिक करोगे तो ये आपसे प्रिविलेजेस पूछेगा, क्या क्या परमिशन इसको देना है, सारा कुछ परमिशन मुझे देना है, तो इस पर टिक लगाएंगे, नीचे स्क्रॉल करके मेक चेंजेस के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो एक मैसेज यहाँ पे मुझे मिल रहा है। जो भी करना था हो गया, इतना ही काम था। अब हम जाएंगे गो बैक और देखते हैं यहाँ से ये शायद बैक ज़्यादा जाने नहीं देगा मुझे, तो चलिए इससे ज़्यादा बैक ये हमें जाने नहीं देगा। तो मैं दोबारा से मेन पेज को अपने क्लाइंट सेक्शन में जाके लॉगिन कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे डोमेन रेसर लिख दिया और दोबारा से मुझे उसको लॉगिन करना है, मैं क्लिक कर देता हूँ। सर्विसेज पे मैं गया, एक्टिव पे क्लिक किया, लॉगिन टू सी पैनल पे क्लिक किया, यहाँ स्क्रॉल करके अब मैं जा रहा हूँ मेरे माई एस क्यू एल के सेक्शन में। अब देखो P H P my admin का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करोगे आप तो ये आपका P H P my admin का ना ऑनलाइन इंटरफेस खोल करके रख देगा आपके सामने। अब इससे पहले मैं आपको इसको समझाऊं, ये मेरा लोकल होस्ट वाला है, वो आप ऊपर पढ़ पा रहे हो। आप क्या करोगे, जो आपका प्रोजेक्ट है उसके Database के नाम के ऊपर क्लिक करोगे। ध्यान दे किसी टेबल के ऊपर क्लिक ना करे, Database के नाम पे क्लिक करे। एक्सपोर्ट का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ये नाम पूछेगा, जो मर्जी नाम रख दो, एक बैकअप फाइल का नाम जनरेट कर देगा ये, नहीं भी रखोगे कोई दिक्कत नहीं है। एसक्यूएल की फाइल होनी चाहिए है ये, और सिंपली आपको गो के ऊपर क्लिक करना है। तो आप देखो एक बैकअप फाइल बन चुका है यहाँ पे। मैं इसको ड्रैग कर रहा हूँ और मेरे फोल्डर में ला करके छोड़ देता हूँ, एसक्यूएल की एक बैकअप फाइल है। चलिए अब आपका लोकल होस्ट का काम हो गया ख़त्म। आप चाहें तो अपने लोकल होस्ट के server को यहाँ से कट कर सकते हो। अब ये जो P H P my admin पे क्लिक करके जो ऑनलाइन वाला इंटरफेस हमने खोला, यहाँ क्लिक करके इसमें आप देखोगे साइबर कार, कार नाम से बन चुका है, जो कि हमने क्रिएट किया था, साइबर वॉर कार। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंपोर्ट। लोकल होस्ट से हमने एक्सपोर्ट करके बैकअप बाहर निकाल लिया, अब यहाँ इंपोर्ट करना है। इंपोर्ट पे टिक लगाओगे तो मेक श्योर यहाँ पे एसक्यूएल सेलेक्टेड हो और चूज़ फाइल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करोगे तो उन फोल्डर्स में पहुँचते हुए अपने एसक्यूएल फाइल को ढूंढ लेना जहाँ भी आपने उसको सेव करके रखा है, और उस पर क्लिक करके सिंपली आपको ओपन के ऊपर टिक लगा देना है। जब इसका नाम आ जाए नीचे स्क्रॉल करो, गो पे क्लिक करो, तो आप देखोगे ये सक्सेसफुल हो गया और इसके अंदर मेरे सारे के सारे टेबल्स यहाँ पे बन जाएंगे जो मेरे लोकल होस्ट पे थे। अब अगर मैं मेरी वेबसाइट के ऊपर आऊँ और इसको रिफ़्रेश करूँ तो एक्चुअली हो सकता है आपको कुछ डिज़ाइन यहाँ पे देखने को मिले और सिर्फ आपका Database काम ना करे, बट मेरा ये कम्प्लीटली dynamic प्रोजेक्ट है, दैट्स वाई ये एरर दे रहा है। अब आते हैं Database के एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर। इस चीज़ के लिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा, जो मैंने ये पेज ओपन करके रखा था वही public underscore H T M L वाला, इसके अंदर मैंने यहाँ पे कनेक्शन फाइल बनाई होगी पी एच पी की। तो हम ऊपर जाते हैं, इंक्लूड्स का फोल्डर है मेरे पास। आपके केस में आपने कनेक्शन फाइल जहाँ भी बनाई है उसको राइट क्लिक करके ओपन करोगे। एडिट किया मैंने, अगेन एडिट किया, तो यहाँ पे मुझे क्रीडेंशियल्स जो हैं वो प्रोवाइड करने हैं। मैं जूम करूँ तो शायद आप देख पाओ बेटर तरीके से। अब देखो क्या कहता, Database का यूज़र जैम्प वैम्प एम्प लैम्प जो भी आप लोकल होस्ट पे यूज़ करते हो बाय डिफ़ॉल्ट आपका रूट रहता है। यहाँ पे यूज़र नेम रूट नहीं है, यहाँ पे server वाला है जो भी आपके केस में आया होगा। इसको कॉपी करें और इस रूट की जगह पे पेस्ट करें, एक स्पेस वगैरह भी एक्स्ट्रा ना दे।
Database का पासवर्ड इनिशियली हम खाली छोड़ते हैं उसको, लेकिन यहाँ पे एक पासवर्ड जनरेट किया गया था, इसको कॉपी करें और यहाँ आकर के पेस्ट करें। कहता Database का नाम क्या है, कार रेंटल, ये तो चलो मैंने बनाया था। अभी जो server के ऊपर बना है वो क्या है, वो ये रहा मेरा डीबी नेम, इसको कॉपी करें, यहाँ आकर के इसको पेस्ट करें। आप समझ चुके होंगे क्या क्या चीज़ें आपको किस तरीके से प्रोवाइड करना है। कंट्रोल ज़ीरो से जूम दोबारा कर दिया मैंने नॉर्मल, सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक करें, अपने वेबसाइट के ऊपर आए और इसको एक बार रिफ्रेश करें। तो आप देख रहे हो मेरी पूरी की पूरी वेबसाइट यहाँ पे खुल चुकी है। एक बार टेस्ट कर लेते हैं लॉगिन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं इसके लोड होने का वेट करता हूँ और यहाँ पे मैंने क्लिक किया लॉगिन पे, तो ये पेज आ चुका है, कहीं कोई एरर नहीं है। तो मैंने यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड प्रोवाइड किया, यहाँ पे मैं लॉगिन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो आप देखोगे ये जो है ना इंटरफेस मेरा लॉगिन हो गया और वही ऑप्शन मेरा यहाँ पे आ चुका है। तो मेरा कंप्लीट यहाँ पे एक dynamic website PHP का Database के साथ ऑनलाइन मैं यहाँ पे लेकर के आ चुका हूँ। तो कुछ इस तरीके से हम लोग एक dynamic website को ऑनलाइन लेकर के आते हैं और उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ चुका होगा। PHP सीरीज़ को फॉलो अप नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उसे देखो और आप फॉलो कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.